हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ntpc cbt 1 result के बारे में बात करने वाले हैं कि ntpc का रिजल्ट कब तक दिया जाएगा, क्योंकि यूट्यूब पर देखते हैं कि कुछ बड़े यूट्यूबर के द्वारा जो कि रेलवे एग्जाम से संबंधित अपडेट देते हैं, उनके द्वारा रिजल्ट के बारे में कुछ गलत जानकारी दी जा रही है, जिसके कारण कई कैंडिडेट के मन में डाउट बना हुआ है कि आखिर ntpc का रिजल्ट कब तक दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों के सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं कि ntpc का रिजल्ट कब दिया जाएगा, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जब तक ntpc cbt 2 एग्जाम कराने के लिए रेलवे के पास सेंटर उपलब्ध नहीं होंगे तब तक cbt 1 का रिजल्ट नहीं जारी किया जाएगा। सेंटर उपलब्ध होने के बाद ही ntpc cbt 1 का रिजल्ट जारी किया जाएगा। और कुछ बड़े यूट्यूबर के द्वारा जानकारी दी जा रही है कि एमआई कैटेगरी का स्किल टेस्ट 15 दिसंबर तक होंगे, उसके बाद ही ntpc cbt 2 एग्जाम हो सकते हैं। जबकि दिसंबर में आपके ntpc cbt 2 एग्जाम होने का कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि 16 दिसंबर से लेकर 13 जनवरी तक सीबीएसई सीटेट के एग्जाम लिए जाएंगे। 13 जनवरी तक सीबीएसई सीटेट के एग्जाम लिए जाएंगे, उसके बाद ही ntpc cbt 2 एग्जाम हो सकते हैं। 13 जनवरी से पहले ntpc cbt 2 एग्जाम होने का कोई चांस ही नहीं है। अगर दिसंबर में cbt 2 एग्जाम होना होता तो अभी तक cbt 1 का रिजल्ट जारी कर दिया गया होता, लेकिन दिसंबर में ntpc cbt 2 एग्जाम होने का कोई चांस ही नहीं है। तो 13 जनवरी के बाद ही ntpc cbt 2 एग्जाम हो सकते हैं और रेलवे cbt 1 का रिजल्ट जारी होने के 50 दिनों के अंदर cbt 2 एग्जाम शुरू करवा लेती है। अगर इसके आधार पर देखें तो cbt 1 का रिजल्ट 25 नवंबर के पहले आने का कोई चांस ही नहीं है। 25 नवंबर के बाद ही ntpc cbt 1 का रिजल्ट आ सकता है। नवंबर लास्ट या दिसंबर, इसी में आपके ntpc cbt 1 result आने की पूरी संभावना है। इससे पहले रिजल्ट आने का कोई चांस ही नहीं है। तो ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। तो ntpc result के बारे में जैसे ही कोई और जानकारी मिलती है हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।